नमस्कार, मैं हूं वीरेंद्र द्विवेदी और आप देख रहे हैं Adhikar Express. आजकल एलएसी को लेकर हमारे देश और चीन के बीच लद्दाख की गलवान घाटी में तनातनी चल रही है। चीन अपनी चालबाजियों से बाज नहीं आ रहा है। उसकी नापाक मंशा है कि वह किसी तरीके से गलवान घाटी पर अधिपत्य कर ले, लेकिन वह हमारी भारत-तिब्बत सीमा पुलिस और सेना सीना ताने खड़ी है, जिससे चीन अपनी योजना में सफल नहीं हो पा रहा है। इससे पहले भारत-तिब्बत सीमा पुलिस चीन को डोकलाम में असफलता का स्वाद चखा चुकी है, फिर भी चीन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि भारत-तिब्बत सीमा पुलिस क्या है। भारत-तिब्बत सीमा पुलिस देश के पांच केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में से एक है। यह एक अर्धसैनिक बल है। इसकी स्थापना केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल अधिनियम के अंतर्गत 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को भारत चीन युद्ध के बाद की गई थी। इस बल को चीन के तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र से भारत-तिब्बत सीमा की रक्षा के लिए तैनात किया जाता है। हालांकि सितंबर उन्नीस सौ छियानवे में संसद ने भारत-तिब्बत सीमा पुलिस अधिनियम उन्नीस सौ बयानवे पारित किया था। इस अधिनियम के द्वारा आईटीबीपी के लिए रेगुलेशन तथा इसे देश की सीमा सुरक्षा सुनिश्चित करने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। आईटीबीपी के जवान फिलहाल लद्दाख में काराकोरम पास और अरुणाचल प्रदेश के दीपुला तक तैनात हैं। आईटीबीपी का आदर्श वाक्य है शौर्य, दृढ़ता, कर्मनिष्ठा। आईटीबीपी का मुख्यालय है नई दिल्ली में। उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध में आईटीबीपी दो पलटनों ने श्रीनगर और पुंछ के क्षेत्र में घुसपैठियों के ठिकानों के अनेक क्षेत्रों की पहचान करने, पता लगाने और उन्हें नष्ट करने के विशेष कार्य को अंजाम दिया था। इस अभियान के लिए इनकी काफी सराहना हुई थी। अब चलिए हम आपको बताते हैं कि भारत-तिब्बत सीमा पुलिस यानी आईटीबीपी के कार्य क्या हैं। आईटीबीपी भारत-तिब्बत सीमा पर काराकोरम दर्रा से लिपुलेख दर्रा और भारत नेपाल चीन त्रिसंगम तक 2115 किलोमीटर की लंबाई पर फैली सीमा की रक्षा करता है। यह काराकोरम दर्रा यानी जम्मू कश्मीर में तिब्बत तक व्यापार के पुराने मार्ग से अरुणाचल प्रदेश में दीफूला तक फैला हुआ है। आईटीबीपी आईबी यानी इंटेलिजेंस ब्यूरो को संरक्षण प्रदान करती है। वह आईबी के साथ मिलकर सीमा पार से होने वाले अपराध और गुप्त सूचनाओं के संकलन, तस्करों और घुसपैठियों से पूछताछ और अंतर्राष्ट्रीय सीमा या एलएसी पर संयुक्त रूप से गश्त करती है। आईटीबीपी संवेदनशील क्षेत्रों में सेना के साथ मिलकर काम करती है। 2003 में आईटीबीपी को असम और अरुणाचल प्रदेश में भारत चीन के पूर्वी क्षेत्र का उत्तरदायित्व सौंपा गया। सीमा की रखवाली के अतिरिक्त यह बल पूर्वोत्तर राज्यों में आंतरिक सुरक्षा कर्तव्यों का भी निर्वहन करती है।
आईटीबीपी के जवान दूरस्थ सीमा क्षेत्रों में सड़कों और पुलों के निर्माण और मरम्मत के साथ ही प्राकृतिक आपदा के समय उनकी मदद, चिकित्सा और पशु चिकित्सा के लिए शिविरों का आयोजन करते हैं। उन्नीस सौ बयासी तक इस सेना की गतिविधियां हिमालय तक ही सीमित थीं, लेकिन समय के बदलाव के साथ इस बल के कर्मियों को अन्य चुनौतियों का सामना करने के लिए भी प्रशिक्षित किया गया। आईटीबीपी के जवानों को संयुक्त राष्ट्र संघ के शांति मिशन में भी तैनात किया जाता है। अब यदि आपके मन में कोई प्रश्न या सुझाव हो तो आप नीचे दिए गए बॉक्स में अपना प्रश्न पूछ सकते हैं और प्रतिक्रिया भी दे सकते हैं। आज बस इतना ही, धन्यवाद। Adhikar Express के नए वीडियो को देखने के लिए आप लाइक और सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी को जरूर दबाएं और लोक सेवा अधिकारों की स्वतंत्र पत्रकारिता के लिए हमारी मदद करें।